Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज आप आ, आप सबकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट पे मैं macrame doll की फिर से एक बार वीडियो लेके आई हूँ और बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है। आप सब इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और एक रिक्वेस्ट और है आप सबसे, अगर आप सब मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबा के एल पे कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए हम इसको डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम मटेरियल देख लेते हैं, हमें क्या क्या मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है और जो कि आपकी रिक्वेस्टेड वीडियो है तो इसको वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है चार्ट पेपर। चार्ट पेपर इस तरीके का आता है जो बच्चे को ड्राइंग वगैरह में यूज होता है ना, वही वाला चार्ट पेपर है या हार्ड पेपर कोई भी आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से चार्ट पेपर में हर कलर आती है, तो आप अपने चॉइस के अनुसार कोई भी कलर ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने मोतिया ली है, जो गले में मोती पहनते हैं ना उस टाइप की मोती है। यहाँ पे मैं मीडियम साइज़ ली हूँ, ना बड़ी है ना बहुत छोटी है, मीडियम साइज़ है। तो मोतिया यहाँ पे लेनी है डेकोरेट करने के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ फेवी बॉन्ड लेना है। अगर फेवी बॉन्ड आपको नहीं मिल रहा है, आ, आपके साइड में बहुत कमेंट आते हैं कि फेवी बॉन्ड मैम नहीं मिल रहा है, तो इसकी जगह पे मैंने स्क्रीन पे एक और आ, दिया है, उस गम से भी आपको जो macrame है वो चिपक जाएगा। तो आप तो या तो फेवी बॉन्ड ले ले या जो मैंने यहाँ पे पिक दिखाया है वो ले ले। और एक डॉल की हमें ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि macrame doll ही बना रहे हैं तो डॉल तो चाहिए होगा ही ना। और यहाँ पे मैंने एक धागा लिया है, रेड कलर में यूज किया। आप अपने चॉइस के अनुसार कोई भी कलर यूज कर सकते हो, इसमें हर कलर आती है। और ये स्लिक macrame धागा बोलते हैं। और एक पेन लिया है फ्लावर बनाने के लिए, हमेशा की तरह लाइटर एंड सीजर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले मैं चार्ट पेपर की कटिंग कर लूँगी क्योंकि मेन वही है। तो चार्ट पेपर को क्या करें कि इस तरीके से डबल कर देना है, आप देख सकते हो डबल कर देना है। डबल करने के बाद या तो आप सीधी लाइन खींच ले या राउंड शेप में कटिंग कर ले, तो आपको जैसे इजी लगे वैसे कर ले। ऐसे इसकी मैं बेसिक वीडियो ऑलरेडी पहले से डाल रखी हूँ, अगर आप सबने नहीं देखा है तो देख लीजिए, मैंने आई बटन में इसका लिंक दे दिया है। तो ये देखिए इस तरीके से आप कॉर्नर बना के भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। जब इसको आप तीन कोना बना दे, तीन कोना बना दे, इसको पलाठे जैसा शेप दे दे और उसके बाद आज जो चार्ट पेपर है उसको कट कर दे, क्योंकि चार्ट पेपर काफ़ी लंबा मिलता है और उसकी चौड़ाई भी ज़्यादा होती है। अगर आप इस तरीके से कट कर देंगे तो आपको आगे कटिंग करने में आसानी मिलेगी। तो ये देखिए मैंने एकदम लंबा सा कट कर दिया है इस चार्ट पेपर को, एकदम लंबा सा कट कर दिया है, देख सकते हैं। और उसके बाद फिर से इसको हम डबल कर लेंगे। डबल करने के बाद जैसे ब्लाउज वगैरह का हम कटिंग करते हैं ना, बाजू यानी कि बाही, उस टाइप से इसको गोलाई दे देना है। आप इसका लंबाई आप अपने चॉइस के अनुसार रख सकते हैं, ज़्यादा कम कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे अगर लंबाई की बात करें तो टेन इंच जितना यहाँ पे चार्ट पेपर की लंबाई है।
इसकी मैंने बेसिक ऑलरेडी डाल रखी है तो आप लोग देख लीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से जो है हमारा जो चार्ट पेपर है इस तरीके से हमारा कटिंग हो जाएगा, राउंड शेप आ जाएगी। तो राउंड शेप हो गई है, आप लोग देख सकते हैं। एक बार इसको इस तरीके से डबल भी कर लेंगे, इक्वल मिडिल पोर्शन निकाल लेंगे, यानी कि बीच का पोर्शन निकाल लेंगे। यहाँ पे हम जो डॉल लगाएंगे ना उसके लिए हमें एक गोल शेप थोड़ा सा यहाँ पे कट करनी पड़ेगी, क्योंकि जो डॉल है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो इस तरीके से एक बार लगा के देख लेंगे और देख सकते हैं मेरा एकदम परफेक्ट कटा है। इसकी जो गोलाई है परफेक्ट कटी है और बीच में से भी हम इसको गोलाई दे देंगे डॉल को अटैच करने के लिए। तो इस तरीके से डबल कर लें और जो बंद साइड है उस साइड हमें गोलाई देनी है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने यहाँ पे गोलाई काट लिया है और काटने के बाद हम डॉल ले लेंगे इस तरीके से और डॉल को क्या करेंगे, इससे सर निकाल देंगे और इसके कपड़े निकाल देंगे डॉल के। तो डॉल के कपड़े निकालने के बाद अब हमें क्या करना है कि डॉल को जो हमने गोलाई बीच में कटिंग की थी ना वहाँ पे रख देनी है और इस तरीके से एक, एक साइड को नीचे अंदर की साइड करना है और एक साइड को ऊपर की साइड से लेना है। तो इस तरीके से हमारी जो गोलाई है वो बन जाएगी। आप इसका नीचे का जो गोलाई है आप अपने चॉइस के अनुसार ज़्यादा कम कर सकते हो। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ रखा है क्योंकि गोलाई का नीचे का मैं मेज़र नहीं दे सकती, उसका कुछ मेजर उसका कोई मेज़र नहीं होता है। जैसे ही आपकी गोलाई बैठ जाए वैसे ही आप वहाँ पे क्या करें कि स्टेपलर मार दे, जैसे मैंने मारा है। तो उसकी कोई मेज़रमेंट नहीं होती है नीचे की गोलाई की। तो देखिए हमारा जो है वो डॉल अच्छे से परफेक्ट तरीके से हो बैठ गया है और काफ़ी अच्छा। अब इसमें हम आगे की डिज़ाइन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो डॉल है उसको मैंने मुंडी निकाल रखी है, यानी कि सर निकाल रखा है और हम डॉल को अब धागे को चिपकाना शुरू करेंगे। तो मैंने फेवी बॉन्ड अभी सबसे पहले मैं ऊपर से स्टार्ट कर रही हूँ, आप चाहो तो इसको नीचे से भी बनाना स्टार्ट कर सकते हो। तो तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ कि गम जो है उसको मैंने यानी कि फेवी बॉन्ड जो है गले पे मैं एक भी शेप जैसा गम लगा रही हूँ, यानी कि फेवी बॉन्ड लगा रही हूँ। उसके बाद मैंने छोटे छोटे दो धागे लिए हैं इस तरीके से और कट कर लिया था। उसके बाद अब हमें क्या करना है, भी शेप में जो जहाँ जैसे हमने फेवी बॉन्ड लगाया है ना वैसे ही इसको चिपका देना है एकदम भी शेप में। जैसे हम गले में आ, कोई नेकलेस वगैरह पहनते हैं ना, माला वगैरह, उस टाइप का आ, भी शेप देना है और यहाँ पे इस तरीके से धागे को है जो चिपका देना है। अच्छे से चिपकाए ध्यान से। और इसमें एक कपड़ा भी आप ज़रूर रखें क्योंकि जो फेवी बॉन्ड है वो हाथों में चिपक जाती है, फिर जब आप धागा पकड़ोगे तो वो भी चिपक जाएगी उसमें और उसका जो चिपकने का है वो कलर फिर जाता नहीं है। आपके धागे के ऊपर ऐसे दिखेंगी तो बहुत गंदा लगेगा, इस वजह से थोड़ा सा ध्यान से इसको डिज़ाइन करें। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से चिपका लिया है, आप भी बिल्कुल ऐसे ही चिपका लें। उसके बाद हम इसके आगे का डिज़ाइन करेंगे। तो गुड़िया रानी की दोनों हाथ ऊपर कर लेंगे और करने के बाद हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी हम डॉल बनाएंगे तो जो है साइड से ही, यानी कि जो अंडरआर्म्स होता है जस्ट उसके हाथ हाथों के नीचे से ही हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे, यानी कि गम जो है वो लगाना स्टार्ट करेंगे।
तो इस तरीके से हमने यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट किया था और एक राउंड शेप देते हुए जैसे हमारे डिज़ाइन है ना ब्लाउज वगैरह की, उस टाइप का डिज़ाइन देना है तो यहाँ पे राउंड शेप देते हुए ये देखिए मैं स्टार्टिंग भी कर रही हूँ साइड से ही। तो हमेशा आप जब भी धागा को चिपकाना शुरू करें तो वो साइड से ही करें, अदरवाइज़ आगे से या डायरेक्टली पीछे से ना करें, नहीं तो डिज़ाइन फिर आपका अच्छे से सेट होगा नहीं और बहुत ही गंदा दिखेगा बाद में। तो इस तरीके से एक साथ अक देते हुए राउंड राउंड घुमाते हुए हमें इसको चिपका लेना है। एक साथ में एक एक बार गम लगाते हैं तो दो लाइन हमारी चिपक जाती है। हर लाइन में थोड़ा थोड़ा गम लगाना है और धागे को चिपकाना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ तक मैंने इसको अच्छे से चिपका लिया है, गम लगाते हुए चिपकाया है और उसके बाद जो एक्स्ट्रा धागा बच जाएगा उसे हम कट कर देंगे, उधर ही फिर से गम लगा करके चिपका लेंगे। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ तक इसका जो डिज़ाइन है वो बनाया है। अब हम क्या करेंगे, जहाँ से हमने धागे को कट किया था ना वहीं से हम वापस फिर से बनाना शुरू करेंगे। तो राउंड राउंड घुमाते हुए यहाँ पे हम सबसे पहले गम लगा लेंगे अच्छे से, मतलब एक इंच जितना आप गम लगा लें चौड़ाई इसकी, ताकि आप जब धागा लपेटे तो अच्छे से हो सके, घुमा सके आप धागे को और बार बार गम लगाने की झंझट ना रहे। तो इस तरीके से मैंने गम यहाँ पे लगा दिया, लगभग वन इंच जितना पे लगाया है। और इस तरीके से राउंड राउंड घुमाते हुए जहाँ से हमने धागे को कटिंग किया था वहीं से हमें ये डिज़ाइन भी बनाना शुरू करना है, ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से जब हम डिज़ाइन बनाएंगे तो जैसे हम ऊपर में ऐसे घुमा घुमा के डॉल को रैप कर लिए थे ना, यानी कि पूरा एकदम घुमा लिए थे, अच्छे से डिज़ाइन बनाए थे, वैसे ही नीचे भी ऐसे गोल गोल धागे पकड़ना है और गोल गोल डॉल को घुमाते हुए जाना है। तो जो डॉल है और उसका ड्रेस अपने आप ही बन के रेडी हो जाएगा। तो बिल्कुल यही स्टेप करते हुए नीचे तक हमें बना लेना है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ध्यान से करिएगा, क्योंकि जो गम है वो अगर धागे में चिपक जाएगी तो वो कलर फिर जाती नहीं है, वो आपका वहाँ पे निशान पड़ जाएगा। तो बिल्कुल ऐसे ही करते हुए ध्यान से नीचे तक हम चिपका लेंगे धागे। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से नीचे तक चिपका लिया है धागे को और उसके बाद जो एक्स्ट्रा बच जाएगा, जैसे क्या होता है कि कटिंग में थोड़ा सा जाता है, कहीं ऊपर कहीं नीचे रहता है, तो जहाँ तक हमने धागे को अच्छे से लपेट लिया है ना वहाँ तक जो एक्स्ट्रा चार्ट पेपर बच जाएगा उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो जो हमारा डॉल है वो और अच्छे से परफेक्ट तरीके से जो है उसका वो हो जाएगा, हिलेगा डुलेगा नहीं। कभी कभी काटने में क्या होता है ना कि एक साइड ऊंचा हो जाता है, एक साइड नीचा हो जाता है, तो इस वजह से उसको हम कटिंग करके निकाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने उसको कटिंग करके निकाल दिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन लग रही है और अभी से ही बहुत ही प्यारा डिज़ाइन लग रहा है।
तो बिल्कुल यही स्टेप आप भी रिपीट करें। और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, आप लोग मैसेज करते हो कि ये समझ में नहीं आ रहा, वो समझ में नहीं आ रहा। फ्रेंड्स आप वीडियो ध्यान से सुनो और वीडियो मेरी बातें ध्यान से समझो। पहले एक बार वीडियो आप देख लो, उसके बाद फिर बनाना आप डिज़ाइन शुरू करना। एकदम से साथ साथ नहीं हो पाएगा। आप ध्यान से पहले वीडियो देखो, उसके बाद बनाना शुरू करिए आप सब डिज़ाइन। तो अब हमें क्या करना है कि एक फिर से मैंने चार्ट पेपर ले लिया है ब्लैक कलर का। अगर आपके पास ये चार्ट पेपर ज़्यादा नहीं है तो आप क्या करें कि साड़ी में जो आता है ना, उसके बीच में या बनियान वगैरह में रखा रहता है कूट, थोड़ा सा हार्ड वाला, वो ले लेना और उसके बाद डॉल रख देना। जैसे मैंने अभी निशान लगाया है वैसे ही आप भी निशान लगा लेना। और निशान लगाने के बाद, राउंड शेप निशान लगाने के बाद क्या करना है कि वहाँ पे गम लगा देना है। जैसे हमने पेन से निशान लगाया था ना, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे भी गम लगा देना है, ऐसे राउंड राउंड घुमाते हुए। और थोड़ा चौड़ा ही लगाएं, मतलब थोड़ा सा चौड़ाई होनी चाहिए जो गम लगा रहे हैं उसकी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने गम लगा लिया है। उसके बाद हम चार्ट पेपर को गोलाकार में कटिंग कर लेंगे। जब तक हमारा जो गम है वो भी थोड़ा सा सूख जाएगा तो जल्दी से चिपक जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने गोलाकार में जो है चार्ट पेपर काट लिया है, देख सकते हैं। और जो हमारा गम है वो भी थोड़ा अच्छे से सूख गया है। और उसके बाद जो डॉल है वो हम ले लेंगे और उस चार्ट पेपर जैसे हमने गोलाकार में लगाया था ना, वैसे ही और जो डॉल है वो रख देंगे और हाथों से उसको थोड़ा सा पलट लेंगे और प्रेस करेंगे, यानी कि दबाएंगे। जहाँ पे बहुत तेज़ से नहीं दबाना है, नहीं तो आपका डॉल जो है वो पिचक जाएगा। तो इस तरीके से हाथों से उठाना है और थोड़ा थोड़ा जहाँ पे नहीं चिपका है ना, वहाँ वापस से आप इसको गम लगा दे और चिपका दे। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि ये बहुत एकदम तुरंत से नहीं चिपकता है, थोड़ा सा इसे टाइम लगता है, क्योंकि थोड़ा सा एक दो सेकंड लगता है, थोड़ा सा सूख जाता है ना गम लगाने के बाद, तभी ये अच्छे से चिपक जाता है, उसके बाद फिर नहीं निकलता है। तो इस तरीके से हाथों को दबाते हुए चारों साइड में यानी कि चिपका लेंगे राउंड शेप में। तो देखिए मेरा जो है वो काफ़ी अच्छे से चिपक गया है, अब कहीं से भी खुला हुआ नहीं है। तो इस तरीके से उसके बाद जो एक्स्ट्रा रहेगा अब वो उसे कट कर लेना है, अच्छे से ध्यान से देख के कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरा जो है अच्छे से चिपक गया है, मैंने इसको काट भी लिया है। अब चलिए इसके आई की डिज़ाइन हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसका जो सर है वो निकाल दिया था पहले, और अब इसका हम सर लगा देंगे। बेचारे बिना सर की अच्छी नहीं लग रही थी, तो इसका वापस से हम जो है सर लगा देंगे इस बॉडी में। और देख सकते हैं अभी से ही जो डॉल है, इसको आप ऐसे भी सिंपल भी बना के रखोगे ना तो बहुत ही प्यारी लगती है इस टाइप में सिंपल भी, ठीक है। तो चलिए इसको हम आगे डेकोरेट करने के लिए जो है वो हम आगे का कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक एक मीटर का धागा लिया है टोटल, जो एक साथ आप तीन मीटर का लें, मैंने जस्ट आपको दिखाने के लिए लिया है। तो यहाँ पे तीन मीटर का धागा ले लेना है आपको एक साथ, ये तीन मीटर का तीन धागा लेना है। देखिए मैंने यहाँ पे तीन धागा लिया है, इसको आपस में सभी धागे को बांध देना है अच्छे से, जो नॉर्मली गांठ होती है वही लगा देना है।
और लगाने के बाद जैसे हम अपनी चोटी करते हैं ना बालों की, उस तरीके से इसे चोटी बनानी है। ध्यान से देखिए, मैंने तीन ऐसे डिवाइड किया, पहले राइट साइड वाला बीच में लाया, फिर लेफ़्ट, फिर राइट, फिर लेफ़्ट राइट। इसी तरीके से जैसे हम अपने बाल नॉर्मली बस इतना समझ लीजिए जैसे हम अपने बालों की चोटियाँ बनाते हैं, बिल्कुल वही ये चोटियाँ बनानी है और वही डिज़ाइन यहाँ पे बनानी है। तो इसी तरीके से हम टोटल तीन मीटर धागे का इसी तरीके से चोटियाँ बना करके रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने सारी चोटियाँ कर लिया है। उसके बाद जो इंड का पोर्शन होगा उसको लाइटर की हेल्प से चिपका देंगे आपस में। थोड़ा सा ही चिपकाए, नहीं तो ब्लैक हो जाएगा। तो अब इस तरीके का हमें फ्लावर की ज़रूरत पड़ेगी, तो फ्लावर बनाना अभी मैं आपको बताऊँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक पेन लिया है। पेन लेने के बाद आ, सेम आ, कलर में macrame भी ले लेंगे। मतलब जितना बड़ा पेन है ना उतना बड़ा ही धागा आप काट लें। आप यहाँ पे नॉर्मली जो धागा होती है गुदरी वगैरह सिलते हैं वो भी यूज कर सकते हैं या macrame भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने सेम धागा ही ले लिया है जिससे मैंने फ्लावर बनाया था, वही धागा ले लिया है। तो पेन के साइज़ जितना धागा मैंने कट करके रख लिया है। अब इसके बाद हम धागा ले लेंगे। धागा का मेज़रमेंट वन मीटर है। आप वन मीटर में धागे को कट करके डायरेक्टली फ्लावर बना सकते हो या इस तरीके से एक पोर्शन एक आ, को पकड़ना है इन पोर्शन को और उसके बाद ऐसे राउंड राउंड घुमाते हुए जाना है पैपिन में। थोड़ा हल्का ही घुमाए, बहुत टाइटली नहीं घुमाए, नहीं तो जो पेन में से आपका जो धागा है वो निकलेगा नहीं। तो इतना ही हल्का करें जितना आपका आसानी से इधर उधर धागा खिसक सके। तो एक मीटर का ले ले। अगर का एक मीटर का धागा नहीं कट कर पा रहे हैं तो यहाँ पे टोटल ट्वेंटी टू टाइम यानी कि बाईस बार आपको राउंड राउंड लपेटना है और उसके बाद लास्ट का जो धागा आएगा दोनों साइड का चिपका देंगे उसी में। और जो बीच वाला धागा है उसको हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा खींच के हम सेट कर लेंगे कि हमारी अच्छे से खिंचा रही है कि नहीं। और उसके बाद हम फिंगर में इस तरीके से दोनों धागे को फंसाएंगे और पेन को निकाल लेंगे आराम से। तो निकालने के बाद उसके बाद क्या करेंगे कि हम यहाँ पे सिंपल सा गांठ लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से सिंपल सा जैसे ही आप गांठ लगाएंगे आपका फ्लावर एकदम से बन जाएगा अपने आप ही।
तो यहाँ पे दो बार गांठ लगा देनी है। गांठ लगाने के बाद क्या करें, जो एक्स्ट्रा धागा बच जाएगा उसे हम कट कर देंगे। गांठ जोर से लगाएं ताकि ये खुले ना, क्योंकि ये स्लिक वाली macrame है तो ये जल्दी खुल जाती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, अच्छे से ज़ोर से एकदम टाइटली गांठ लगाएं और उसके बाद जो एक्स्ट्रा धागा बच जाएगा उसे हम कट कर देंगे। यहाँ पे इस तरीके से आप कट करके भी छोड़ सकते हो अगर आपने टाइटली गांठ लगाया है तो। अगर टाइटली गांठ नहीं लगाई है तो अगर बिगनर हो, फर्स्ट टाइम बना रहे हो तो इस तरीके से लाइटर की हेल्प से दोनों को आपस में ज्वाइंट भी कर दीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से मेरा एक फ्लावर बन के रेडी हो गया। बिल्कुल ऐसे ही फ्लावर फोर्टी फ्लावर यानी कि चालीस फ्लावर हमें बना करके रेडी कर लेना है।
ये फ्लावर डिज़ाइन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का डिज़ाइन बना रहे हो। मैंने बहुत सारे वीडियो डाल रखे हैं macrame doll के, उस सब में अलग अलग डिज़ाइन है तो सब में अलग अलग फ्लावर लगे। मतलब बनाने का तरीका तो सेम है, लेकिन किसी में थर्टी लगे हैं, किसी में फोर्टी लगे, फिफ्टी तक फ्लावर इसमें लगती है। तो डिज़ाइन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा डिज़ाइन बना रहे हो। फ़िलहाल मैंने फोर्टी फ्लावर बनाए हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं जो हमने चार्ट पेपर नीचे की साइड में किया तो वो अच्छे से चिपक गया है।
तो अब हम आगे की डिज़ाइन बनाएंगे। आगे के डिज़ाइन का ध्यान रखिएगा, जो बीच का पोर्शन होगा ना, मतलब ऊपर से एक बार मैं आपको क्लियर दिखाती हूँ। ये देखिए डॉल बड़ी है ना, दिखाने में मुश्किल होती है। तो डॉल के जो बीच का पोर्शन है ना, आगे के फ्रंट साइड से जो बीच का पोर्शन है वहाँ से आप एक बार निशान लगा ले और जस्ट उसी के नीचे में हम गम से होल कर लेंगे, यानी कि गोल कर लेंगे और गम लगा लेंगे। और थोड़ा सा हम यहाँ पे फ्लावर में भी लगा रहे हैं क्योंकि थोड़ा ये टाइम लेता है चिपकने में। अगर थोड़ा ज़्यादा ही गम लगाएंगे तो अच्छे से चिपक जाएगी। तो राउंड राउंड घुमा दिया है और उसके बाद हम इसको चिपका देंगे। सबसे पहले स्टार ध्यान रखिएगा, हम जब भी इसमें फ्लावर या किसी भी डॉल में आप जब भी आप फ्लावर लगाना शुरू करें तो आप आगे से जो बीच का पोर्शन होता है ना, यानी कि नोज के जस्ट नीचे से नीचे का पोर्शन जो होगा वहाँ पे हमें फ्लावर लगाना है। ध्यान रखिएगा, आप नोज से सीधी लाइन खींच लीजिएगा, डॉल की नोज से, अपनी नोज से नहीं, डॉल की नोज से सीधी लाइन खींच लीजिएगा। उसके बाद वहाँ से फ्लावर लगाना शुरू कर दीजिएगा। और वैसे ही स्टेप करना है, थोड़ा सा गम डॉल में लगाना है और इसके बाद थोड़ा सा फ्लावर में लगाना है। और इसी तरीके से हम पूरा एक लाइन नीचे का लगा करके रेडी कर लेंगे फ्लावर अच्छे से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक लाइन पूरा फ्लावर लगा लिया है। सेम प्रोसेस किया है जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था, बिल्कुल वैसे ही। और काफ़ी प्यारा लग रहा है फ्लावर का डिज़ाइन। फ्रेंड्स, अगर आप ओनली फ्लावर से macrame doll सीखना चाहते हो तो बताना हमें कमेंट करके, हम आपको ओनली फ्लावर से डिज़ाइन बनाना बताएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने पूरा डिज़ाइन बना लिया है। सेंटर से लिया था हमने आगे से, और उसके बाद अब हमें क्या करना है कि हमें जो है वो आगे का डिज़ाइन करना है। जो आ, होता है ना ऐसे राउंड शेप वाला, उसके लिए हमें गम एक यू शेप का गम लगा लेना है। मतलब आगे से लेना है बीच से पोर्शन और एक इस तरीके से यू शेप का गम लगा लेना है और उसके बाद दो यू बनाना है, यानी कि डब्लू भी बोल सकते हो या जॉइंट you भी बोल सकते हो इसको। तो इस तरीके से हम यू शेप का गम लगा लेंगे निशान। यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल होता है आ, आ, गम लगाने में, क्योंकि आ, क्या होता है ना कि एक बार जहाँ पे हमने धागा को चिपका दिया वो दोबारा फिर वहाँ से आप हटा नहीं सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये जो हमने चोटी बना करके रखा था धमाके धागे का ही, जो मैंने अभी आपको दिखाया था थोड़ी देर पहले ही, वही वाला चोटी है और इस तरीके से लेना है। और यहाँ पे यू शेप जैसे हमने गम को लगाया था ना यू शेप देते हुए, वैसे ही आपको यहाँ पे लगा करके रेडी कर लेना है। मतलब यू शेप में ही macrame धागे को हम घुमाएंगे एक लाइन, जैसे आपने एक लाइन लगाया है ना, बिल्कुल वैसे ही घुमा लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए एक लाइन हो गया है और उसके बाद जो एक्स्ट्रा धागा बच जाएगा उसको हम कट करके निकाल देंगे और गम से वहीं पे फिर वापस जो है धागा वो चिपका लेंगे। ये देखिए, आप लाइटर की हेल्प से थोड़ा सा इसको गर्म भी कर ले ताकि जो धागा है वो खुलेगा नहीं इस तरीके से। और उसके बाद फिर गम लगा के चिपका दे। चिपकाने के बाद वापस से जो हमने अभी एक लाइन डिज़ाइन बनाया था ना, उसी में चिपकाते हुए फिर से हम गम लगाएंगे और एक लाइन और चिपका करके रेडी कर लेंगे। जो चोटी वाला डिज़ाइन बनाया था ना, वही वाला। तो ये देखिए, यहाँ पे मेरा दूसरा लाइन भी कंप्लीट हो गया है। उसके बाद हम फिर से वही करेंगे, एक्स्ट्रा धागे को कट कर देंगे और लाइटर से थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे कि इस धागे को चिपका देंगे। तो चिपकाने के बाद देख सकते हो मैंने इसमें थोड़ी सी तिरछी डिज़ाइन बनाई है, आप सीधा भी बना सकते हो। अब हम जस्ट उसी के नीचे लगभग आधे इंच जितना डिस्टेंस देते हुए सेम प्रोसेस करते हुए फिर से हम दो लाइन चिपका करके रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने दो लाइन और चिपका करके रेडी कर लिया है, देख सकते हैं। और इस तरीके से हमारा जो डॉल है वो डिज़ाइन बन गया है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जैसे गले का डिज़ाइन होता है ना, उस टाइप का डिज़ाइन बनाया है। और वापस फिर से हम क्या करेंगे कि ऊपर से जो नोज है ना, उसकी सीधी लाइन जो आएगी वहाँ पे हम दो इस तरीके से ट्रायंगल शेप जैसा होता है ना, उस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे आ, तीन मोती तीन जो है फ्लावर यहाँ पे लगाने हैं मुझे। और तो एक में मैंने यहाँ पे गम लगाया, जैसे हमने लगाया था पहले वैसे ही गम लगाया और फिर फ्लावर को चिपका दिया दो फ्लावर के बीच में, यानी कि एक तिनकोन जैसा फ्लावर से हमें यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप बना लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे तिनकोन यहाँ पे फ्लावर जैसा निशान लगा लिया ना, इस तरीके से आप देख सकते हैं। मैं आप पूरी कोशिश कर रही हूँ फ्रेंड्स आप सबको अच्छे से वीडियो दिखाने की। तो ये देखिए बिल्कुल यही स्टेप रिपीट करते हुए एक एक फ्लावर हम छोड़ते जाएंगे और सेम प्रोसेस करते हुए हम यही वाला डिज़ाइन रिपीट कर लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैं आप देख नोटिस कर रही हूँ कि बार बार हाथों से मैं कुछ निकाल रही हूँ, क्योंकि ये गम है ना, तो जैसे आप इसमें चिपकाओगे ना तो एक लाइन सी बन जाती है और हमारे धागे पे अलग जाती है। इस वजह से आप कोशिश करें कि जब भी ये डिज़ाइन बनाए एक कपड़ा ज़रूर रखें बेकार सा, कि आपकी जब गम चिपकाएं डॉल में तो जो लाइन बन जाती है ना गम की, उसको अच्छे से हटा सके। नहीं तो फिर क्या होता है ना कि आपके धागे पे लग जाएगी, फिर अच्छी नहीं लगती है वो। उसके बाद हम तो ये देखिए इसी तरीके से करते हुए हम सारे में तीन कोन ही आगे से लेके पीछे तक तीन कोन आकार में ये डिज़ाइन बना करके रेडी कर लेंगे। तो आप चाहो तो एक लाइन भी बना सकते हो, वनली आगे पीछे भी बना सकते हो, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब हम ऊपर में फ्लावर लगा लेते हैं। तो जैसे हमने नीचे में किया था वैसे ऊपर भी करना है, फ्लावर में गम लगाना है और उसके बाद एकदम डॉल के एकदम बीचों बीच में हमें लगा देना है। ये देखिए मैंने जस्ट लगाया और चिपका दिया तो फ्लावर चिपकती नहीं है। थोड़ी सी हवा लगने के बाद ना उसके बाद ही अच्छे से डॉल में फ्लावर चिपकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जैसे आपने गम लगाया एकदम से डॉल में चिपका दिए तो चिपकेगी नहीं, ठीक है। तो फ़िलहाल हमने यहाँ पे तीन जो है फ्लावर लगाए हैं और पीछे भी हम लगा लेंगे, वहाँ तक फ्लावर लगाएंगे पीछे जहाँ तक हमने यू शेप का चोटी वाला डिज़ाइन किया था। तो ये देखिए पीछे की साइड में मैंने चार फ्लावर लगा दिए हैं और आगे की साइड में हमने यहाँ पे तीन फ्लावर लगाया है। तो अब हमें इसमें इसके बीच में डिज़ाइन करना है, जो हमने किया था ना, बनाया था फ्लावर, सॉरी चोटी वाला डिज़ाइन बनाया था, उसके बीच में हमें आगे डिज़ाइन करनी है। तो एक लेयर हम क्या करेंगे कि गम लगा देंगे और उसके बाद वन वन करते हुए मोती चिपका लेंगे। जो भी हमारा बीच में गैप है ना, ऐसे भी शेप यू शेप का, उन सारे में वन वन करके हम मोती चिपका लेंगे एक लाइन से। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने सारी जगह में मोती एक लाइन लगा करके रेडी कर लिया है। जो बीच में गैप था ना वही मैंने मोती लगाया और बीच में ऐसे तीन कोन जैसा भी निशान लगा करके मोती लगा के रेडी कर लिया है। आप चाहो तो एक लाइन भी लगा सकते हो या मेरी जैसे डिज़ाइन भी बना सकते हो। अब हमें क्या करना है, जो सारे फ्लावर हमने बनाए थे, इसमें चिपकाए थे, डिज़ाइन किया था, उन सारे में थोड़ा थोड़ा सबसे पहले गम लगा देना है और गम लगाने के बाद एक एक मोती चिपका देना है।
इस तरीके से। तो एक एक मोती चिपकाते हुए हम जाएंगे और एक बार में आठ दस आप फ्लावर में गम लगा सकते हैं और मोती लगा सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से मैंने सारे फ्लावर में मोतियाँ लगा लिया है और जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है डिज़ाइन ये। और इस तरीके से लगाने के बाद जो हमारा नीचे का जो डॉल का ड्रेस है वो पूरा रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि डॉल को जो है उसको हम थोड़ा सा साइड में रखेंगे और आपकी सबसे ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आई हूँ। तो कैप भी बनाना बताऊंगी आज इसमें, इस वीडियो में। तो ये देखिए अब मैं इसका डॉल का पहले पर्स बना लेती हूँ। तो मैंने एक फ्लावर लिया, उसमें गम लगाया, उसमें चार मोतियाँ लगा दी। तो ये हमारा फ्लावर जो डॉल का बैग है यानी कि पर्स है वो रेडी हो रहा है। तो अब हमें क्या करना है, आप अपने चॉइस के अनुसार इसकी लंबाई रख सकते हैं, ज़्यादा कम। तो धागा हम कट कर लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर अंदर डालते हुए कर लेंगे। एक बार देख लेंगे कि साइज़ कितना चाहिए इसकी लंबाई। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा गम लगा लेंगे और दोनों साइड में हम चिपका देंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों साइड में इस तरीके से चिपका देंगे और इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे, यानी कि ड्राई हो जाएगा जब तक हम इसका कैप बना लेते हैं। कैप बनाने के लिए जो एक्स्ट्रा चार्ट पेपर वेस्टेज बच जाते हैं ना, उसी वही हम मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो एक बार डॉल का सर नाप लें आप कि उसको किस साइज़ का आ रहा है राउंड शेप देते हुए। तो एक बार इक्वल कर ले और उसके बाद में नाप लें। तो ये देखिए इस तरीके से रख के तो हमने यहाँ पे इस तरीके से नाप लिया है और जो एक्स्ट्रा था, एक्स्ट्रा बचा बचा होगा उसे हम कट कर देंगे। तो इस तरीके से नापने के बाद हम क्या करेंगे, ऐसे नापे जो हम इस तरीके से डालें ना तो अच्छे से ये डल जाए। उसके बाद स्टेपलर से एक दो पिन मार देंगे ताकि जो सेट हो सके। ये देखिए मेरी काफ़ी आसानी से डॉल के अंदर चली जा रही है वो होल जो मैंने बनाया था चार्ट पेपर से। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से चार्ट पेपर को बीच में रखना है जो हमने बनाया। एक ढक्कन ले ले, कटोरी ले ले या किसी भी चीज़ का ढक्कन आज मोस्टली सबके घर में होता है। तो एक ढक्कन की हेल्प से यहाँ पे एक गोल आकार का काट ले, जैसे या चूड़ी की साइज़ की भी आप यहाँ पे कट कर सकते हैं। तो एक चूड़ी रख ले और एक गोल प्लेट जैसा कटिंग कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम कटिंग कर लिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसमें को बीच में रखेंगे इस तरीके से, और बीच में रखने के बाद हम क्या करेंगे कि वापस फिर से पेंसिल से जो है निशान लगा लेंगे। ये देखिए निशान लगाने के बाद एक और हम अलग से चार्ट पेपर लेंगे, उसमें भी निशान लगा लेंगे और उसका भी गोलाकार से काट लेंगे।
ये जो गोल वाला हम कटिंग कर रहे हैं, ये हम जो अभी कैप बनाए हैं उसके ऊपर से रख कर के चिपकाएंगे। ये ध्यान रखिएगा एकदम गोल होना चाहिए और ऊपर का जो है वो थोड़ा बड़ा ही कटता है। ये देखिए इस तरीके से हमारा एक हो जाएगा ना, जो उखली होता है ना गांव में उस टाइप का हो रहा है ना, तो इस तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि अच्छे से इसको हम चिपका देंगे। चिपका दिया है। उसके बाद आपका एक्स्ट्रा इधर उधर लग रहा है कि ज़्यादा ही एक्स्ट्रा है तो उतना एक्स्ट्रा को चार्ट पेपर को कट करके निकाल देंगे। ये देखिए हमारा जो है ये बन गया है। और जो हमने गोल आकार में काटा था ना उसको हम इस तरीके से रखेंगे और गोल वाला जो काटा था उससे निशान लगाया था ना उसको कट करके हमने बीच से निकाल दिया है। जो हमने पेंसिल से निशान लगाया था वही से कट करके निकाल दिया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि गम लगा लेंगे उसके पोर्शन पे साइड से और उस होल में ना इस वाले को हम डाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए स्लोली स्लोली करते करते हम डाल देंगे इसमें। तो देखिए हमारा कैप जो है चार्ट पेपर का बन गया है। इसमें अब जो macrame है उसी को डालना है। तो एक बार मैं आपको पहना के भी दिखाती हूँ बिना धागा लपेटे हुए। ये देखिए इस तरीके से हमारा जो कैप है बहुत ही ब्यूटीफुल बना है और मैंने आपको बहुत इजी तरीके से इसको बनाना आज बताया है। तो I hope कि आप सबको वीडियो अच्छी लग रही है। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैं इसी तरीके की वीडियो लेके आती रहती हूँ और बहुत ईजी तरीके से आप सबको बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन सिखाती रहती हूँ। तो हमारा कैप भी बन गया है, पर्स भी बन गया है। अब चलिए इसमें भी हम macrame जो धागा है उसे हम फोल्डिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है कि अच्छे से गम लगा लेना है इस कैप में। और गम लगाने के बाद हमने जो चोटी वाला धागा है, यहाँ पे आप चाहे तो प्लेन भी जो धागा हमने स्टार्टिंग में यूज़ किया था ना, प्लेन बिना कोई डिज़ाइन किए हुए, वैसे भी यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं या इस तरीके के चोटी वाले भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से राउंड राउंड घुमाते हुए हम क्या करेंगे कि जो ऊपर से लेके, यानी कि ये नीचे का भाग है, अंदर का भाग है, तो ये नीचे वाले में हम इस तरीके से राउंड राउंड घुमाते हुए जो धागा है उसे हम लपेट लेंगे। और लपेटने के बाद क्या करेंगे, एकदम कॉर्नर टू कॉर्नर, यहाँ पे धागा कट कहीं भी नहीं होगा, इतना ध्यान रखिएगा। अब हम इसको घुमा लेंगे और उसके बाद फिर से गम लगाएंगे और उसको थोड़ा सा तिरछा करिएगा तो एक दूसरे पे अपने आप ही चिपक जाती है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि पूरा राउंड राउंड घुमाते हुए धागे को अच्छे से चिपा चिपका लेंगे ऊपर तक।
तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने यहाँ पे टोटल कैप की जो वीडियो होती है फुल मैंने यहाँ पे आपको बताया, थोड़ा सा भी कहीं भी मैंने स्किप नहीं किया है। और इस तरीके से मैंने इंड कर दिया राउंड राउंड घुमाते हुए और वहाँ पे एक फ्लावर भी चिपका दिया। चिपकाने के बाद ये देखिए हमारा जो कैप है पूरा बन करके रेडी हो गया है। अब हमें इसमें कुछ नहीं करना है। तो ये देखिए चलिए अब हम डॉल को जो है थोड़ा सा और डेकोरेट कर देते हैं, इसको चूड़ियाँ पहना देते हैं क्योंकि इसके हाथ जो है वो सूनी सूनी लग रही है। तो हम उसी में से जो धागा है वो छोटा सा धागा कट कर लेंगे और पाँच से छः बार राउंड राउंड घुमाते हुए इसको हम क्या करेंगे कि डॉल बेचारी को चूड़ियाँ पहना देंगे और जो एक्स्ट्रा धागा बच जाएगा उसे हम कट कर लेंगे या नहीं, अगर नहीं बच रहा है तो उधर ही हम इसको पीछे की साइड में यानी कि नीचे की साइड में ही स्टिक करेंगे। स्टिक भी कर सकते हैं आप लाइटर की हेल्प से, यहाँ पे आप गम लगा करके चिपका भी सकते हैं। तो सेम प्रोसेस करते हुए मैंने दोनों हाथ में कर लिया है और बना करके रेडी कर दिया। डॉल आप हाथ में भी लगा सकते हो और ऊपर भी टांग सकते हो, तो आपको जैसे इजी लगे या जैसा आपको पसंद हो वैसे कर सकते हैं। आप चाहो तो हाथ में लगाओ, आप चाहो तो हाथ के ऊपर करो। तो इस तरीके से जो है मैंने बहुत सारे वीडियो में हाथ इस तरीके से हाथ में भी लगा के दिखाया है। आज मैं इसको ऊपर में सेट कर रही हूँ परमानेंट। तो इस तरीके से हम अच्छे से सेट कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए फाइनली जो हमारा डॉल है वो बन कर के रेडी हो गया है और बहुत ही प्यारा डिज़ाइन लग रहा है जो कि रेड में है तो काफ़ी ज़्यादा शाइनिंग आ रहा है, आप लोग देख सकते हो। तो इस तरीके से और मैंने यहाँ पे इस वाले वीडियो में बहुत सारे आप के रिक्वेस्ट आ रहे हैं कि मैम कैप बनाना सिखाओ, तो इस वाले वीडियो में मैंने बिल्कुल स्किप नहीं किया है, आपके सामने मैंने यहाँ पे आ, कैप बनाया है डॉल का। I hope कि आप सबको इस वीडियो में अच्छे से कैप बनाना आ जाए और सीख जाए इस वीडियो से। तो ये देखिए इस तरीके से जो कैप है वो काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है और I hope so कि आप सबको भी अच्छी लगी, जितनी मुझे अच्छी लग रही है डॉल उतना ही आपको भी अच्छी लगी। तो अभी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो पे पहली बार आए हैं तो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।